Hello everyone, myself Komal, welcome back on our YouTube channel यश्कून आज को जो हमारा topic है वो है use of still and yet sentence में जो है still का use कहां होता है, yet का use कहां होता है लेकिन हमारा topic स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे request करना चाहूंगी कि हमारे चैनल को like कीजिए और subscribe कीजिए और साथ में जो bell icon है उसे जिरूर पैस कीजिए जिससे मैं new video upload करूँगी तो आपको उसका notification मिलेगा तो चलिए हमारा topic स्टार्ट करते हैं दिखें use of yet and still जो yet और still जो दोनों word है बिल्कुल same है दोनों का Hindi meaning बिल्कुल same है मतलब अभी तक बिल्क का जो यूज है सबसे पहले हम करेंगे use of still still का जो यूज होता है वो एजसे sentences में होता है जो काम जो है past में शुरू हो लेकिन अभी present में चल रहा हो यानि कि पहले शुरू हुआ है लेकिन अभी भी पूरा नहीं हुआ है अभी भी चल रहा है तौचिट इसके भी मैं आपको कुछ रूल मताती हूँ कि जो संटेंस में जो स्टिल का यूज ओता है वो खहा हम होता है। बच्चों को अप्स्टों होती है। उन्हे यह नौलीज हो नौलीज होती है कि एसरов के और इसको बहुत ऑद स्टेंस करना है। मैं आपको यह डाउट करती हूँ देखे जो थिल का यू स है संटेंस में और अफर्मेटी इसंटेंस में है फिल यूज कि और इसे चिजह करेंगे नेक्स देखते हैं, नेगिटिव, नेगिटिव में क्या होता है, जो still का use है, वो subject से पहले आएगा, यानि subject से पहले, या फिर उन कह सकते हैं, sentences से पहले, ठीक है, तो next देखें, interrogative, interrogative में जो है, subject के बाद still का use होगा, याद रखें, दोबारा मैं आपको एक बार rewind करवा दू कि still का use कहा होता है, जो affirmative sentences होते हैं, affirmative sentences में helping work के बाद में still का use होता है, और second देखें, negative sentence हो, तो negative sentences में, जो still का use सबसे पहले होगा, और बाद में sentence आएगा, यानि कि subject से पहले हम still का use करते हैं, और interrogative में, जो still का use है, वो सब्जेक्ट के बाद में होता है याद रखिए नेगेटीव में कहा होता है सब्जेक्ट से पहले और इंटेरोगेटीव संचेंसिज में सब्जेक्ट के बाद में तो इस इसका आपको खास जानकना है तो आपको मैं चलो कुछ एक्जामपल देती हूं जिससे आपको यहां आप अभी तब को एक बार भूल जाओ आप सिरफ यह sentence बनाओ कि वह सो रहा है सो रहा है आपको पता है present continuous tense है तो इसको जो translate करेंगे तो क्या बनेगा he is sleeping यह तो हमारा sentence है वो बन गया लेकिन आप देखिए मैंने आपको कहा था यह कौन सा sentence हा रहा है वह अभी तक सो रहे हैं यह affirmative sentence है ना तो यह negative है ना ही यह कोई interrogative है तो मैंने आपको क्या कहा था जहां affirmative sentence होते है तो वहाँ पर जो है still किसके बाद आता है helping verb के बाद तो यहां पर still कहा हैगा he is still sorry he is still sleeping ओके देखते है next example उसने अभी तक मेरी किताब नहीं दी अभी तक नहीं दी मतलब कि past में तो ली दी लेकिन अभी तक उसने उसको return नहीं की तो अब इसका जो है वही चीज same thing हम क्या करते हैं एक बार अभी तक को भूल जो यहां पर उसने मेरी किताब नहीं दी इसे translate करो तो क्या बनेगा अभी तक नहीं दी past की बात हो रही है तो he अभी डिडान गिव माई बुक अब यह देखिए यह जो sentence है वो कौन सा sentence है यह negative sentence आ रहा है और मैंने आपको कहा था कि जब negative sentences होते हैं negative sentences में still का use कहां होता है कहां होता है subject से पहले तो हम यहां पर यह देखिए यह राज negative और जो sentence है उससे पहले के आएगा still तो still यहां पर कहां लगेगा still he didn't give my book third example लेते हैं क्या तुम अभी तक खेल रही हो देखिए यह कौन सा sentence है interrogative तो सबसे पहले हम अभी तक को यहां पर भूल जाते हैं और पहले simple sentence बनाते हैं देखिए क्या तुम अब खेल रही हो इस अभी तक तुम एक बार भूल जाएं क्या तुम खेल रही हो तो क्या बनेगा इसका are you are you playing are you playing और देखिए अब यह तो बनके हमारे sentence simple sentence अब हमें use करना है भी still का अब देखिए still कहां लगेगा मैंने आपको बताया था कि interrogative में जो still का use होता है वो subject के बाद में होता है और subject हमारा कहां है यह रहा यह हमारा subject है तो अब यह जो word है still का use कहां हो जाएगा यहां लगेगा इसको जब हम पूरा करके देखिए तो क्या बनेगा are you still are you still playing ओके तो चलिए देखते हैं हमारा next example देखिए अभी भी वारिश हो रही है या वर्शा हो रही है तो ऐसे sentence को देखिए को कैसे बनाएंगे एक बार अभी भी को भूल जो only आप बनाओगे वर्शा हो रही है तो क्या बनेगा it is raining अब ध्यान देजी जो यह sentence है वो कौन सा sentence है affirmative sentence है और affirmative sentences में जो still का use होता है वो helping work के बाद में होता है क्या राहूल के दादा जी अभी भी जीवित है तो अभी यह कौन सा sentence हो गया पास सरी interrogative की बात हो रही है तो पहले आप क्या बनाओगे अभी भी को एक बार भूल जाओ symbol बनाओ क्या राहूल के दादा जी जीवित है तो क्या बनेगा इस राहूल्स ग्रेंट फादर अलाईव अब यह देखें कोशन जो है interrogative वाला sentence है और interrogative sentences में जो still का use कहा होता है subject के बाद में हमारा subject है राहूल्स ग्रेंट फादर हमारे सब्जेक्ट है तो यहां इस still जो है ग्रेंट फादर के बाद हम place करते हैं ओके थर्ड एक्जम्पल देखते हैं वह अभी भी school नहीं आया अभी भी school नहीं आया तो देखें क्या है negative sentence है और negative में जो है हम still का use subject से पहले करते हैं तो यह sentence देखी कैसे बनेगा still still he didn't still he didn't come to school ओके तो चलिए अब हम करते हैं use of yet yet का जो use ऐसे sentences में होता है जिसमें अभी भी काया पूरा ना हुआ हो तो ऐसे जो जैसे कि still में हमने किया था कुछ रूल किये थे कि जो इंटेज अफर्मेटी संटेंस है उसमें still का use कहा होगा helping work के बाद negative में जो still का use है वो subject से पहले होगा और interrogating में subject से बाद में होगा लेकिन yet में ऐसा कोई rule नहीं है yet का जो है yet conjunction को हम या तो sentence के बिल्कुल last में लगाएंगे या sentence में sentence से बिल्कुल पहले लगा सकते हैं तो देखें कुछ example देती हूं जिससे आपको बिल्कुल clear होगा वह अभी तक नहीं आया वह अभी तक नहीं आया एक बार अभी तक को आप भूल जाओ simple sentence बनाओ वह नहीं आया तो क्या बनेगा he didn't come अब यहाँ आप चाहे तो yet को इससे ही से पहले लगा दो और अगर आप चाहो तो last में लगा दो this sentence is correct लेकिन एक बार यहाँ रखना जो yet का use है वो बीच में sentence में कहीं भी नहीं कर सकते देखिए next example वह अभी भी तुम्हारा इंतजार कर रहा है तो देखिए क्या बनेगा he is waiting for you अब आपकी मलची है या तो आप yet को यहाँ लगा दो चाहे यहाँ लगा सकते हो तो हम यहाँ लगा दिंगे से yet he is waiting for you third example देखती है उसने अभी तक अपना कार्या पूरा नहीं किया है देखो negativity आदिए नहीं हाँ उसने अभी तक अपना कार्या पूरा नहीं किया है तो he didn't complete his work तो सेम जी आपकी जो इच्छा है चाहे तो आप yet को यहाँ लगा दो yet अभी तक उसने कार्या पूरा नहीं किया है चाहे आप यहाँ लगा सकते हो अब देखिए जो still है आप इन sentences में still भी यूज कर सकते हो वो कैसे कि वह अभी भी तुम्हारा इंतिजार कर रहा है तो आप इस sentence में still भी यहाँ पर लगा सकते हो अगर देखो यह को अटा दे तो he is still waiting for you क्योंकि जोब यह कुन सा sentence बन जाएगा offer waiting he is still waiting for you और he didn't complete his work तो यहाँ पर अगर आप still का यूज करोगे तो क्यासे चलोगे still he didn't complete his work तो यहाँ पर still का भी यूज कर सकते हो यह topic बिल्कुल clear होगया होगा मिलते हैं हमारे next video में thank you